तो स्वागत है आप सभी का आज के इस न्यू वीडियो में। हम लोग क्लास नाइन साइंस का motion चैप्टर पढ़ रहे थे और आज वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे equation of motion. तो equation of motion तीन ठो होते हैं, तीनों के बारे में हम लोग जानेंगे, साथ ही तीनों का डेरिवेशन को भी हम लोग जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं equation of motion क्या होता है। तो कोई भी ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है और यूनिफॉर्मली एसेलरेशन है उसमें, ठीक है, यूनिफॉर्मली एसेलरेटेड motion है, स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है, ठीक है, तो उसकी हम लोग velocity, acceleration, displacement, time interval, ये सब में आपस में रिलेशनशिप निकाल सकते हैं, ठीक है, इसके बीच में एक रिलेशनशिप बना सकते हैं कि अगर हम लेके मान लेते हैं कि वेलोसिटी है, एसेलरेशन उसका दिया हुआ है, तो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, या वेलोसिटी एसेलरेशन, ये चार क्वांटिटी है, इसमें से तीन क्वांटिटी अगर दिया रहे तो जो चौथा क्वांटिटी है वो हम लोग इसमें इक्वेशन के मदद से हम लोग निकाल सकते हैं। जैसे कि कहीं पे हमें वेलोसिटी दिया हुआ है, डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है, टाइम इंटरवल दिया हुआ है, तो उसे हम लोग एसेलरेशन निकाल देंगे। तो ये सब चीजें हम लोग जानना है। तो हमें तो टोटल तीन equation of motion होता है, तो वो तीनों आपके सामने है। v is equal to u plus a t पहला हो गया, एक फर्स्ट equation of motion इसको बोलेंगे। दूसरा हो गया s is equal to u t plus half a t square, इसको second equation of motion motion कहेंगे। और थर्ड हो गया two a s is equal to v square minus u square, या इसको दूसरे तरह से v square is equal to u square plus two a s भी लिखते हैं, ठीक है। तो दोनों एक ही चीज है, इसको इधर ले जाके जो माइनस जो ये माइनस you square है इसको टू ए एस के तरफ लेके जाके लिखते हैं। तो कोई भी आप तरीके से लिख सकते हैं। मेन ये तीन इक्वेशन होते हैं, ठीक है। इसको फर्स्ट equation of motion कहेंगे, इसको सेकंड equation of motion कहेंगे, इसको third equation of motion कहेंगे। अब यहां समझिए, v जो है v जो है वो फाइनल वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करता है, u initial velocity को रिप्रेजेंट करता है, a acceleration को, t time period को, और s जो है वो डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने पूरा चार्ट दिया हुआ है, u is equal to initial velocity, a जो है यूनिफॉर्मली एसेलरेशन होगा, t time period हो गया, v जो हो गया फाइनल वेलोसिटी, s हो गया डिस्प्लेसमेंट। तो ये तीन इक्वेशन आपको याद रखना है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और बहुत सारा प्रॉब्लम इससे सॉल्व भी हो जाता है। ये जो तीन इक्वेशन है इसके बारे में और डीपली अगर हम लोग जानना चाहें तो जो पहला इक्वेशन है v is equal to u plus a t, ये वेलोसिटी टाइम रिलेशन को रिप्रेजेंट करता है। दूसरा जो इक्वेशन है s is equal to u t plus half a t square, ये डिस्प्लेसमेंट टाइम को रिप्रेजेंट करता है, रिलेशन बनाता है। और जो फाइनल जो third equation of motion है two a s is equal to v square minus u square, ये पोजीशन वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करता है या फिर डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे आपके सामने तीन equation of motion दिया हुआ है। अब हम लोग ये जानते हैं कि कौन सा इक्वेशन किस चीज को रिलेशन प्रोवाइड करता है, किस चीज में रिलेशन प्रोवाइड करता है। तो पहला equation of motion है जो वेलोसिटी और टाइम के बीच में रिलेशन एस्टेब्लिश करता है। दूसरा equation s is equal to u t plus half a t square, ये पोजीशन टाइम के बीच में रिलेशनशिप स्थापित करता है। और जो थर्ड इक्वेशन है two A S is equal to V square minus U square, ये पोजीशन वेलोसिटी के बीच में रिलेशन एस्टेब्लिश करता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, किस चीज में रिलेशन पूछ रहा है क्वेश्चन में, तो उस हिसाब से ही हम लोग यहाँ पे इस फॉर्मूला को पुट करेंगे। ओके, अब हम लोग डेरिवेशन पे आते हैं। तो फर्स्ट equation of motion है v is equal to u plus a t, ये कहाँ से आया, ठीक है, इसके बारे में जानेंगे। इसका डेरिवेशन भी काफी जगह पूछते रहता है, तो ये कहाँ से आया, तो by the formula of acceleration से चलेंगे। एक्सेलरेशन का क्या फॉर्मूला होता है, a is equal to v minus u upon t। Okay, तो ये वाला मेन फॉर्मूला होता है। फाइनल v हो गया फाइनल वेलोसिटी, u हो गया इनिशियल वेलोसिटी और t हो गया टाइम पीरियड। ओके, अब इसी को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो यहाँ पे ए टी हो जाएगा, देख रहे हैं ए और टी, ये टी को उधर लेके जाएंगे लेफ्ट हैंड साइड में, तो a t is equal to v minus u लिख सकते हैं, और फिर जो माइनस you है इसको लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे तो a t plus u is equal to v हो जाएगा। फिर रीअरेंज करके लिख दिए v is equal to u plus a t। असल में ये एक्सेलरेशन वाला जो फॉर्मूला होता है final velocity minus initial velocity upon time, इसी का रीअरेंजमेंट है ये first equation of motion v is equal to u plus a t। उम्मीद करता हूं आपको ये डेरिवेशन समझ में आ गया होगा। अब दूसरा डेरिवेशन जो सेकंड equation of motion है s is equal to u t plus half a t square, इसका मैथमेटिकल डेरिवेशन हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो हम लोग एवरेज वेलोसिटी का तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं। एवरेज वेलोसिटी क्या होता है, initial velocity plus final velocity upon two, ठीक है। जो मीन ले लिया जाता है इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी का, वही एवरेज वेलोसिटी होता है। मैंने एवरेज वेलोसिटी वाला चैप्टर में पढ़ाया था, नहीं देखा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन है, आप जाके देख लो। ओके, दूसरा हम लोग एक एक तो ये हम लोग जानते हैं, ठीक है। और दूसरा हम लोग ये जानते हैं कि डिस्प्लेसमेंट, जो डिस्प्लेसमेंट होता है उसको वेलोसिटी इंटू टाइम करते हैं। ये तो बेसिक फॉर्मूला है, ये तो आपको पता ही है, displacement is equal to velocity into time. Okay, अब इसी से आगे बढ़ते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट को मैं यहाँ पे एस लिख रहा हूँ, एस लिखते हैं, ठीक है। वेलोसिटी यहाँ पे जो u v है इसका जो वैल्यू होता है वो वही वैल्यू है, u मतलब initial velocity, v final velocity, इस तरह से लेके चलेंगे। तो यहाँ पे जो वेलोसिटी है इसके जगह पे हम लोग ये जो एवरेज वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है इसको पुट कर रहे हैं। ओके, पुट कर सकते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड बॉडी है, तो उसका जो एवरेज वेलोसिटी है उसका हम लोग यहाँ पे वैल्यू पुट कर रहे हैं। एवरेज वेलोसिटी इंटू टाइम कर दिए, टाइम पीरियड के यहाँ पे यहाँ पे टी लिख दिए, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट को एस कर दिए, वेलोसिटी के यहाँ पे हम एवरेज वेलोसिटी वाला जो डाटा है v plus u plus v upon two, ठीक है, और मल्टीप्लाई कर दी टाइम से, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व कर, अब यहाँ पे हम लोग फिर से पुट करेंगे जो फाइनल वेलोसिटी है, जो फर्स्ट equation of motion अभी हम लोग तो थोड़ा देर पहले पढ़े, v is equal to u plus a t। अब यहाँ पे v का वैल्यू ये पुट कर दे रहे हैं, v is equal to u plus a t, यहाँ पे v का जगह वैल्यू को ये पुट कर दे रहे हैं, ठीक है। तो u हो गया, u के जगह u हो गया, अब v के जगह पे u plus A T put करिए, नीचे टू बच गया, बाहर में t है, ओके, बाकी कोई चेंजेस नहीं हुआ। फाइनल वेलोसिटी के जगह पे यहाँ पे जो फर्स्ट equation of motion है उसका वैल्यू पुट कर दिए, तो मतलब कि सेकंड इक्वेशन के डेरिवेशन में फर्स्ट इक्वेशन का यूज हो रहा है।
उसके बाद अब इसको सॉल्व करेंगे, u plus you जोड़ दिए टू you हो गया और ए टी यहाँ पर रख दिए बाई टू कर दिए अपॉन टी, ठीक है। अब इसको तोड़ देंगे, टू you upon two कर देंगे, ए टी अपॉन टू कर देंगे, मल्टीप्लाई बाई टी, टू से टू कट जाएगा, u बचेगा, u A T upon two, ठीक है। ये वाला चीज पूरा उतर गया, ठीक है। अब बाहर में t, अब u जो ब्रैकेट तोड़ देंगे तो यू टी, ठीक है, u और t से मल्टीप्लाई कर जाएगा और ए टी, ठीक है, बाई टू है तो ये हाफ लिख दिए बाहर में करके, और ए टी स्क्वायर, ये टी और ये टी, ये टी और ये टी आपस में मल्टीप्लाई करके टी स्क्वायर, यहाँ पे हमारा डेरिवेशन निकल गया, ठीक है। इसी तरह से डेरिवेशन करना, एक दो बार आप इसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा, याद हो जाएगा। अब हम लोग थर्ड और equation of motion है two A S is equal to V square minus U square, इसका हम लोग डेरिवेशन निकालेंगे। तो हम लोग पहले लिख लेते हैं second equation of motion S is equal to U T plus half A T square, first equation of motion final velocity v is equal to u plus A T, ठीक है। ये फर्स्ट दोनों इक्वेशन का हम लोग यूज करने जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा t is equal to v minus u upon t, ठीक है। ये इसको आप लिख सकते हैं, एसिलरेशन वाला फॉर्मूला है a is equal to v minus u upon t जो लिखते थे, इसी को t यहाँ पे लिख दिया है और a यहाँ पे लिख दिया है, चीज वही है, ठीक है। एसेलरेशन वाला जो फॉर्मूला होता है उसको ही यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मूला से हम लोग लेके आगे चलेंगे। अब सब्स्टिट्यूट करना है वैल्यू ऑफ इक्वेशन, इक्वेशन जो s is equal to U T plus half A T square है, इसमें हम लोग इसका वैल्यू पुट कर देंगे, ये तीनों का वैल्यू पुट कर देंगे। तो s is equal to U T, t के जगह पे v minus u upon a put कर दिए यहाँ पे t के जगह पे, ठीक है, और हाफ ए टी स्क्वायर, यहाँ पे अगेन t का वैल्यू जो है v square minus u square, v minus u upon a का होल स्क्वायर यहाँ पे कर देंगे, जो टी स्क्वायर है उसका। इस वाला जो इक्वेशन है इसमें टाइम पीरियड का वैल्यू हम लोग पुट कर रहे हैं। अब इस वाले स्टेप से इस वाले स्टेप में आने के लिए, सेकंड स्टेप में आने के लिए टू ए से हम मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों साइड, एल एच एस और आर एच एस दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो s के साथ टू ए लग गया, ठीक है। यहाँ पे जब टू ए आएगा तो टू का टू रह गया, u का u रह गया, और जो a था नीचे वाले a से कट जाएगा। तो यहाँ पे टू ए जब आया था तो two u v minus u बचेगा, ठीक है। और यहाँ पे टू ए से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो टू का टू से नीचे वाला टू से कट जाएगा, और जो ए रहेगा तो ए स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे भी नीचे में ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर ए स्क्वायर से कट जाएगा, तो v minus you का होल स्क्वायर यहाँ पे बच जाएगा, ओके। तो यहाँ पे हम इसमें आगे, यहाँ पे हम लोग क्या किए थे, टू ए से दोनों साइड में मल्टीप्लाई कर दिए थे। अब और आगे बढ़ेंगे, टू ए एस को आगे नीचे दिखाएंगे और इस ब्रैकेट को तोड़ देंगे, two u v minus two u square, और यहाँ पे इसको भी तोड़ देंगे ए माइनस बी स्क्वायर के फॉर्मूला पे v square minus two two u u v plus v square, यहाँ पे माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है, टू you we plus v square. अब इसको सॉल्व करेंगे तो टू एस का टू एस हो गया, टू you we positive और two minus two A B, ये दोनों आपस में कट जाएगा। यहाँ पे जो टू you square है यहाँ पे plus two square minus u square बचेगा और we square का we square यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये we square का we square यहाँ पे आ गया और ये माइनस टू you square और plus two u square minus u square यहाँ पे बचेगा, ठीक है। टू एस का टू एस हो गया। अब इसको रीअरेंज करके लिख देंगे v square minus u square equal to two a s, ठीक है। और यहाँ पे फाइनल जो हमारा आ गया यहीं पे प्रूव्ड हो गया, ये वाला फॉर्मूला भी निकल के आ गया। तो ये वाला फॉर्मूला निकालने के लिए हमें first equation of motion, second equation of motion दोनों का सहायता लेना पड़ेगा। third equation of motion का डेरिवेशन निकलेगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन बना लेते हैं। A train starting from the rest attained a velocity of seventy two kilometre per hour in five minute, ठीक है। रेस्ट स्टार्ट किया मतलब कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो होगा, उसके बाद फाइनल वेलोसिटी सेवेंटी टू हो गया फाइव मिनट में, ठीक है। Assuming the acceleration is uniform, मान के चलेंगे कि यूनिफॉर्म जो एक्सेलरेशन है यूनिफॉर्म होगा। अब क्या फाइंड करना है, find the acceleration and the distance. पहला में तो एक्सेलरेशन निकालना है, दूसरा में distance travel by the train for attaining this velocity. तो इतना वेलोसिटी प्राप्त करने के लिए कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, ठीक है। तो पहला वाला पार्ट बनाते हैं जो एक्सेलरेशन निकालना है। तो हमें पता है क्वेश्चन के हिसाब से कि इनिशियल रेस्ट स्टार्ट हुआ तो u is equal to zero, u मतलब कि initial velocity, v is equal to seventy two kilometre per hour दिया हुआ क्वेश्चन में, फाइनल वेलोसिटी कितना अटेन कर लिया था सेवेंटी टू, ओके। उसके बाद इसको हम लोग चेंज कर दिए हैं, किलोमीटर पर आवर दिया हुआ था, इसको मीटर पर सेकंड में ऐसा यूनिट में कन्वर्ट कर लिए तो पाँच बाई अठारह से करेंगे तो आराम से हमारा निकल जाएगा, ओके। अब टाइम पीरियड, ठीक है, टाइम दिया हुआ हमारा पाँच मिनट, उसको भी सेकंड में कर लेंगे तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड सेकंड हमारा टाइम निकल जाएगा, ओके। अब स्टार्ट करते हैं। एसेलरेशन वाला जो फॉर्मूला था, acceleration is equal to final velocity minus initial velocity upon time करेंगे तो फाइनल वेलोसिटी बीस मीटर पर सेकंड आ गया है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो था, टाइम पीरियड तीन सौ सेकंड था, तो सॉल्व करेंगे तो one by fifteen metre per second square ये हमारा निकल जाएगा एसेलरेशन, ओके। अब यहाँ पूछ रहा है distance travel by the train for attaining this velocity, तो इतना जो वेलोसिटी जो अटेन किया इसको अटेन करने के लिए, एसेलरेशन अटेन करने के लिए हमारे ट्रेन ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, ठीक है। तो third equation of motion निकाल देंगे, ठीक है, two s is equal to v square minus u square, ठीक है। तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो था तो two s is equal to v square हो जाएगा, ठीक है। अब इसको ही रीअरेंज करके यहाँ पे लिखा हुआ है s is equal to v square upon two a, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डिस्प्लेसमेंट निकल जाएगा। तो फाइनल वेलोसिटी हमारा दिया हुआ था बीस मीटर पर सेकंड, ठीक है, और एसेलरेशन अभी हम लोग निकाले है वन बाई फिफ्टी, इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री थाउजेंड मीटर मतलब कि थ्री किलोमीटर आ जाएगा। तो फाइनल हमारा जो आंसर हो जाएगा, तो एसेलरेशन कितना हो जाएगा one by fifteen of metre per second square, और जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड है वो तीन किलोमीटर है। Thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।